मनुष्य का जीवन केवल उसके कर्मों पर चलता है, जैसा कर्म होता है, वैसा उसका जीवन होता है। मन अशांत हो, तो उसे नियंतरित करना कठिन है, लेकिन अभ्यास से इसे वश में किया जा सकता है। दिव्यता केवल शक्तिशाली होने में नहीं, बलकि वास्तविक दिव्यता दूसरों में शक्ति जागरत करने में है। मन की गतिविधियों, होश, श्वास और भावनाओं के माध्यम से भगवान की शक्ति सदा तुम्हारे साथ है। जीवन में वाणी को संयम में रखना अनिवार्य है, क्योंकि वाणी से दिये हुए घाव कभी भरे नहीं जा सकते। जब हम स्वयन जीवन के शिल्पकार हैं, तो चलो, हम अपनी मुश्किलों को हराते हैं, जीवन में मुस्कुराते हैं। एक बार माफ करके अच्छे बन जाओ, पर दुबारा उसी इंसान पर भरोसा करके बेवकूफ कभी न बनो। ना हार चाहिए, ना चीत चाहिए। जीवन में अच्छी सफलता के लिए परिवार और कुछ मित्र का साथ चाहिए। रिष्टों को निभाने के लिए वक्त निकालिए, कहीं ऐसा न हो, जब आपके पास वक्त हो, तो रिष्टा ही न बचे। वो जो इस ग्यान में विश्वास नहीं रखते, मुझे प्राप्त किये बिना जन्म और मृत्यू के चक्र का अनुगमन करते हैं। लोग आपके अपमान के बारे में हमेशा बात करेंगे। सम्मानित व्यक्ति के लिए अपमान मृत्यू से भी बद्तर है, जो दूसरों की तकलीफों को समझते हैं, जिनमें दया है, दिल से अच्छे हैं, उन्हें दोबारा जन्म लेना नहीं पड़ता।